एक बार बुद्ध अपने भिक्षू के साथ भिक्षाटन के लिए किसी गाव की तरफ जा रहे थे, तभी अचानक बुद्ध के पैरों में काटा लग गया। काटा इतना तीक्षन था कि चुबते ही रक्त की धार निकलने लगी। बुद्ध के भिक्षू ने रक्त को रोकने के लिए एक कपा फाड़ कर बुद्ध के पैर पर बांध दिया। इस घटना को कुछ लोग देख रहे थे, जो की बुद्ध से इरश्या करते थे। उन्होंने बुद्ध से कहा कि हमें तो तुम्हें परमग्यानी समझते थे, लेकिन दर्द को तुम भी सहन नहीं कर सकते हो। तुम पाखंडी हो और ये हमने सिध्ध कर दिया हैं। ये काटे हमने ही बिच्छाए हैं। इस गाव में तुम्हारा स्वागत नहीं, तिरसकार होगा। इस गाव में तुमको कोई भीक्षा नहीं मिलेगी। बुद्ध ने उन लोगों से अनुरोध किया कि कृपया करके मुझे इस गाव से भीक्षा लेने दो। बुद्ध के इर्शालूओं ने बुद्ध का उफास बनाते हुए कहा कि अगर तुम्हें भिक्षाटन के लिए इस गाव में आना है तो तुम्हें अपने रक्त की बलिदानी देनी होगी। तुमको इस काटों के रास्ते से गुजना होगा। भगवान बुद्ध ने उनकी चुनोती को स्वीकार कर लिया और काटों के रास्ते पर चलने के लिए अपने कदम बढ़ाने लगे। बुद्ध मुसकराते हुए काटों पर चलने लगे। बुद्ध के साहस को देखकर गाव वाले चकित रह गए, कुछ लोगों की आँखे फटी की फटी रह गई। गाव भी जा सकते थे, तो फिर काटों पर चल कर क्या साबित करना चाहते हैं। गाव वाले बुद्ध के संदेश को इतनी जल्दी नहीं समझ पाए। यहां पर बात भिक्षा की नहीं बलकि जीवन को बदलने की थी। गाव वालों की भीर में एक सुमित नाम का युवक थ जो बुद्ध पर हो रहे अत्याचार को देखकर द्रवित हो गया। सुमित दोड कर गया और बुद्ध के पेरों के सामने से काटे को हटाने लगा। बुद्ध के इर्श्यालू सुमित को रोकने लगे और गाव से दाना पानी न देने की धमकी देने लगे। सुमित ने कि की न सुनी और कांटों को हटाते हुए बोला है भगवन आप इन मुठी भर लोगों के अपने आपको कश्ट मत दीजिए आप गाव में प्रवेश कीजिए बहुत सारे लोग आपको भिक्षा देने के लिए आतुर हैं बुद्ध ने सुमित को अपने आस बुलाया और दूशित क्यों कहते हो स्पर्श से कभी कोई भी दूशित नहीं होता है मनुश्य तो लोब लालच ग्रिना इर्श्या से दूशित होता है तुमहरे अंदर तो प्रेम भरा है तुम दूसरों का सुक चाहते हो तुम तो पवित्र हो बुद्ध के बोल सुनकर कुछ लोग बो की मानवता छिनना पाखंडी की निशानी है. मुझे पाखंडी बोलकर यदि आपको संतोश मिलता है, तो मेरे लिए दुहक का कोई विशय नहीं है. कुछ लोग बुद्ध पर बरस पड़े, परन्तु ये तो धर्म शास्त्र है, फिर यह पाखंड कैसे हुआ? बुद्ध कहते हैं, हमरी उत्पती इस स्रिष्टी में हुई है, नदियों का पानी सभी की समान रूप से प्यास बुझाता है, खुले जंगलों की हवा भी भेदभाव नहीं करती है, खुला आसमान हमारे पिता के समान हमारी परवरिश करता है. स्रिष्टी करता ने भी कोई भेदभाव नहीं किया है, फिर हम इंसान कौन होते हैं भेदभाव करने वाले, मानव मानव में भेद करके अपने संबंधों को बिगारता है. बुद्ध के वचन के बाद कुछ लोग कहते हैं, अगर आप इतना ही कहते हैं, तो सुमित को अपना भिक्षू क्यूं नहीं बन लेते हैं, बुद्ध ने कहा कि अच्छा सुझाव है, अगर सुमित तुम चाहते हो तो तुम मेरा भिक्षू बन सकते हो, बुद्ध के आमंत्रन पर सुमित पहला नीच जाती का बौध भिक्षू बनता है, इस पूरे विवरण में केवल सुमित का जीवन बदला, शेश भी लोगों का जीवन रुपान तरित हुआ,